कितनी बुरी दशा में चल रहे हैं, आप सोचिए कि ये सत्यानासी भीड़, वाकर ही बता रहा हूँ, आपका जो सिप्सक्त है, ये सत्यानासी भीड़ है, और इस भीड़ को इस तरीके से, बापने बाप, पूरे दुनिया में जिस भारत की तारीफ हो रही थी, कि सीमित संसा जानों कि बावदूद भारत में अपने आत्म बल, अपने अनुशाशन, उससे चीजों को कितना नियंतर्त किया था, वो इसे में कलंक है, ये कलंक है, और अगर इस तरह की भीड़े कच्छा हुई है, तो निश्चित रूप से ये तो ऐसा भी सह है, कि अगर आजित ठाकरे जो कैबिनेट मिनिस्टर वहाँ है, वो केंदर को बताने कारोप लगा रहे हैं, तो मैं अपने तज्जूर्बे से कह रहा हूँ, कि उद्धव ठाकरे सरकार को ये तिर्च से देखते हुए इस्तीफा देना चाहिए, और केंदरी बाउस्थाओं को आनियंतर रखना पातकालिक खत्रा तो सबसे बड़ी बात इस बात का है, ये निश्चित रूप से वाकई भयावा है, बांदरा इस्टेशन पर इतनी भीड होना, और आप सोचिए कि वहाँ बांदरा कुड़ा, देखे मुंबाइम बता दू, ये बांदरा कुड़ा और ये कलीना या इसा पातकालिक खत्रा तो सबसे बाता है, ये जो काम करने वाले लोग होते हैं, जैसे गाउं के दस लोग है, एक ही कमरे बराते हैं, दो दो तेतिन शिफ्ट में वो जाते हैं, उसे ही उपर नीचे करके सोते हैं, लेकिन लाकटाउन में जब पांच-पांच की सिफ्ट में देखने मा रहा तो वहां की लोग बता रहे हैं, भूंपाइक में पर चित लोग बता रहे थे, अब सड़क पर देखने पर लाधियां भी परता रहे थे, तो ऐसे सूरत में निश्य तूप्स अगर कोई भड़काएगा, कोई कहेगा, कोई अफवाफ पैलाएगा तो भीड चुलिए एमत इवार जी तमाम जानकारी देने के लिए आपका शुक्रिया एक बार फिर हमाएं साथ वरिष बतकार जेपी सिंगी जोड़ चुके हैं, जेपी सिंगी बांदरा की तस्वीरे हैं, लेकिन इसने उस समस्या को फिर से देश के सामने रख दिया है, कि जौला हमने विद्रो की तस्वीरे देखी थी और उसके बाद बांदरा की बर्गलाने के बाद इकठा की गई भीड के तस्वीरे सामने हैं? तो तीन बजे से ये भीड जुकनी शुरू हुई थी, जो मस्जिद है वहाँ की जामा मस्जिद, बैटरा वेस्ट की, वहाँ पर पंदरा से बीस लोग पहले जुकनी हैं, उसके बड़े अधिकारी हैं, एटीपी, डीपी, उन्होंने समझाने की कोचिश की, कुछ मौलियो को बीच में डाला, और तबसे बड़ी बात में अधिकारी हैं, कोई इसमें बाहर ही नहीं हैं, और इसमें मजदूरों के अलवा भी जो लोग हैं वो हैं, तो अभी जाच इस बात की करनी चाहिए, इस बात की हो रही है, कि ये सारे के सारे लोग कैसे बुलाए गए, आठ ब तो जेपे सिंही सवाल भी आई है, अगर यहाँ पर वेल प्लान तरीके से भीड काठा की गई है, तो फिर प्रशासन की तयारियां किया है, ब्लूपरिंट क्या है वारीस से लढने का, कि कोई भी से धत्ता बना कर यहाँ बीड़ी काठा कर सकता है, कोरोना को फैला सकता है अपने अपने स्थर पर अपनी जान जोकिम ने डाल कर डॉक्टर्स पुलिस वाले लाठी खाकर जो है लोगों की मार खाकर यहां पर कोशिश कर रहे हैं और ऐसे माहौल में जो मुंबई का सेंटर पॉइंट है हाट जिसको कहा जाता है जहां पर सबसे बड़ी तादाद में कि रहते हैं बहुत इस पूरे मामले को लेकर तीन बार अब तक मीडिया के सामने आ चुकी है कि आखिर इस पूरे मामले में इतने सारी भीड आई कैसे इसकी जाच होनी चाहिए इस पूरे इलाके से मैं वाकिफ हूँ मैं यहाँ पर चौबिस साल से पत्रकरता कर रहा हूँ तो मैं एक चीज़ आपको डंगे की चोट पे बना सकता हूँ कि यह जो भीड है यह सू मोटो नहीं आई है इस भीड को लाया गया है और इसी बात की जाच यहाँ पर होगी कि आखिर यह कोरोना वाइरस कैसे इस पूरे साजिश की पहला जा रहा हूँ है तो इसमें सरकार क का रुख भी चौकाने वाला क्या कम नहीं है अब इसे प्रवासी मजदूरों का रंग देने की कोशिश की जा रही है केंदर पर अपनी गलती नाकामी टालने की कोशिश की जा रही आधित ठाकरे के ताज़ा बयानों को देखें तो जो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं और य की तो क्यूंकि पुलीस और पुलीस के साथ जो पाकी प्रशासनी जम्ला था अंगला था उसक पर भीड को कंट्रोल कर लिया होता तो यह भीड नहीं पाती और एक जगे से यह फिड नहीं आई है यह चारो नहीं आपको बताओं बैंडरा जो स्टेशन है उसका एक रास्ता खार की तरफ जाता है, एक रास्ता सेंटा कुरूस की तरफ जाता है, एक रास्ता समुन्दर की तरफ जाता है, एक रास्ता इस की तरफ जाता है, यानि हाईवे की तरफ जाता है, तो ये हाईवे से भीड आई है, सेंटा कुरूस की तरफ से भीड आई है, और खार की तरफ से ही पड़ सकती है आपको नहीं लगता कि इसने महाराज सरकार के इस्चा Amen ago कर दीए चलकती सबते हैं करोनों को एक विजि पॉजिटिव इसमें पेशेन्ट नहीं होगा है कोई सत के पाधिव booklet क्वा इसमे अगerson कानून सबको धत्ता बताया गया है और किस तरीके से लोग यहाँ पर जुटे है और तितर-बितर करने के लिए भी जब पुलिस लाठी चार्ज कर रही है कितने लोग किस दिशा में भाग रहे हैं यह बहुत ही ज़्यादा शर्मनाक विज्वल्स है जो आज पुरी मुंबई लेकिन जब राज अपने अस्तर पर तैयारी कर रहे हैं नए नए तरीके अपना रहे हैं प्लान बना रहे हैं तम महराष्ट में जहां पर सबसे ज़्यादा संक्रमन है वहां पर तैयारी का लेवल यह है और अगर भीड सिलसलेवार धंग से कठा हुई है कई घंटों में तो यानि नीचे से लेकर उपर तक समय छेद है यह अब सामने आ चुका है बिल्कुल साही बात बोल रहे हैं यह जो तस्वीर है यह ना केवल महराष्ट के लिए बल्कि देश की भी चुंता बढ़ाने वाली और उमीद करते हैं वक्त रहते हैं अब यहां पर वो कदम उठाए जाएंगे जो इस साज़िश को बेनकाब करेंगे इसमें शामिल लोगों को बेनकाब करेंगे और वो बेहुस्ता कायम करेंगे जो कोरोना से लड़ने लाई को और मजबूती दे ना की माखाओ लुडा है तमाम जानकारी दे देने के लिए आपका शुक्रिया और लगातार हमाई साथ स्टूडियों से भी तमाम मैमान बने रहें उनका भी बहुत-बहुत शुक्रिया तो फिलाल आज की बहस में इतना ही नमस्कार कोरोना वाइरस के खिलावने पढ़ने के लिए देश में लॉगडाउन को तीन मई तक के लिए बढ़ा दिया गया इस बीच मुंबई के बांदरा रिल्वे स्टेशन पर प्रवासी मज़ूरों की भारी बेड़ी कठा हो गया ये सभी मज़ूर घर जाने के लिए स्टेशन पर पहुँच गए इन्हें हटाने के लिए पुलिस ने लाठी चार्ज का इस्तेमाल किया माराष्ट में कोरोना से सबसे ज़्यादा प्रभावित है मुंबई में मनने बालों की तादा सोखे पार पहुँच गए इस बीच मुंबई के बांदरा स्टेशन पर हजारों की भीड जानकारी के मुंबई